प्यारे विद्यार्थियों, हम देख रहे हैं इसमें उत्साह और अट नहीं रही सूर्यकांत त्रिपाठी निर्मा निराला द्वारा जो रचित आपका पाठ का चैप्टर है, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके बोर्ड की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। और इसी के साथ साथ मैंने इससे पहले जो आपके कृतिका भाग का पाठ जो है माता का आंचल, जॉर्ज पंचम की नाक और साना साना हाथ जोड़ी कंप्लीट करा दिया था। उसके बाद इस, इसी चैप्टर के जो आपका क्षितिज वाला जो चैप्टर है यानी कि बुक है, इसमें से हमने जो है सूरदास के पद, उसके अलावा तुलसीदास का जो था आपका राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, उसके बाद हमने जयशंकर प्रसाद का किया था आत्मकथ्य। अब हम कर रहे हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जो है उत्साह और अट नहीं रही। तो सबसे पहला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, रामकृष्ण हंस परमहंस और विवेकानंद की विचारधारा ने खाली स्थान पर विशेष प्रभाव डाला। तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा? तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो क्या आएगा? बिल्कुल सही समझ लिया आपने, निराला। ठीक है, निराला पे या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला पे विशेष प्रभाव डाला। इसके बाद जो है आप डायरेक्ट निराला भी लिख सकते हैं और पूरा नाम भी लिख सकते हैं। उसके बाद में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म बंगाल के महिपादल मही महिषापादल महिषादल में सन खालिस्तान में हुआ। तो महिषादल में कब हुआ था इनका जन्म? तो इनका जन्म जो आप लिखेंगे तो आंसर आएगा आपका वन एट डबल नाइन यानी अट्ठारह सौ निन्यानवे लिखेंगे आप, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, उत्साह एक खालिस्तान गीत है जो बादल को संबोधित करता है। तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा आपका? तो उत्साह एक आह्वान गीत है, ठीक है, पुकार है ना, तो यहाँ पे आह्वान लिखोगे, हिंदी का शुद्ध जो है आह्वान होता है पुकार का, ठीक है। तो उत्साह एक आह्वान गीत है जो बादल को संबोधित करता है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है अट नहीं रही है कविता खालिस्तान की मादकता को प्रकट करती है। अट नहीं रही है जो ये कविता है ये किसकी मादकता को प्रकट करती है? तो यहाँ पे आएगा आपका फागुन। क्या आएगा? फागुन की मादकता को प्रकट करती है। इसके बाद जो पांचवा क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है आपसे, बादल पीड़ित प्यासे जन की खाली स्थान को पूरा करने वाला है, तो किसको? तो यहाँ पे जो आएगा आपने जो सोचा है वो नहीं आएगा, जो आंसर आएगा यहाँ पे आएगा जो प्यासे जन की आकांक जो आकांक्षाओं को पूरा करने वाला है। तो यहाँ पे आकांक्षा या आकांक्षाओं ये लिखोगे, ठीक है। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, जिसमें हमें सही और गलत का चयन करना है। तो सही गलत का चयन करते हैं। तो पहला जो इसमें पूछा गया है कि छायावादी रचनाकारों में निराला ने सबसे पहले मुक्त छंद का प्रयोग किया। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ है ये क्वेश्चन, कई बोर्ड्स को सॉल्व करवाया है मैंने। तो यहाँ पर जो आंसर होगा बिल्कुल सही, ठीक है। मुक्त छंद का प्रयोग करने वाले रचनाकारों में निराला जो है सबसे पहले है छायावादी में, ठीक है, मुक्त छंद का प्रयोग किया था इन्होंने। दूसरा जो क्वेश्चन है इसमें, उत्साह निराला का प्रिय विषय है, तो ये गलत है, ये वचन क्या है, गलत है। उसके बाद में तीसरा जो क्वेश्चन है, कवि निराला जीवन को व्यापक एवं संकीर्ण दृष्टि से देखता है, तो इसका आंसर क्या है, गलत है। ये भी आपका वचन जो है गलत है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निराला की कविता में शोषक वर्ग और सत्ता के प्रति प्रचंड प्रतिकार का भाव है, तो यहाँ पर जो हमारा आंसर है बिल्कुल सही, ठीक है ना, हमने देखा पढ़ा भी है। इसके बाद पांचवा जो क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया है सामाजिक क्रांति या बदलाव में साहित्य की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, तो ये आपका कैसा वचन है, सही है गलत है? तो बिल्कुल सामाजिक और सामाजिक क्रांति या बदलाव जो होती है उसमें साहित्यों को हम खूब पढ़ते हैं, अभी भी हम पढ़ते हैं, उसी के हिसाब से बहुत सारी चीज़ें चलती हैं, तो सही जो है ये वचन हो जाएगा हमारा। इसके बाद में नेक्स्ट जो है, जैसे कि आप सामाजिक क्रांति या बदलाव के बारे में इतिहास में पढ़ते हो, सोशल साइंस में पढ़ते हो, तो इस तरह से आपका ये सत्य है। इसके बाद में तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है किस समय की शोभा से कवि की आंख हटाए नहीं हटती, तो किस समय की शोभा से पूछा है, तो आपको बताना है यहाँ से, बिल्कुल सही समझ लिया आपने, फागुन की शोभा से। अब इसके बाद में बाल कल्पना के से पाले में निहित अलंकार जो है आपको बताना है, तो इसमें निहित अलंकार जो है कौन सा आएगा, तो इसमें उपमा अलंकार जो है ये आपको इसका जो अलंकार है वो आ जाएगा, क्योंकि बाल कल्पना से हमने जो है इसको तुलना की है। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है थर्ड, अट नहीं रही कविता में किस ऋतु का वर्णन है, तो सभी को आंसर बिल्कुल सही पता है, बसंत ऋतु का। उसके बाद में चौथा क्वेश्चन है, घेर घेर घोर गगन पंक्ति में किसने घेरने की बात कही है, तो किसको, किससे घेरने की बात कही, किसने नहीं, किसे घेरने की बात कही है, तो इसका आंसर सभी को पता है कि किसको घेरने की बात कही है। घेर घेर गगन पंक्ति में किसे घेरने की बात कही है, तो बादलों को, चंद्रमा को, सूर्य को या आकाश को। तो बादलों को घेरने की बात नहीं कही है, सूर्य को घेरने की बात कही है बादलों से, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका स ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। इसका सॉरी, इसके इसमें आपका द ऑप्शन आ जाएगा, आकाश को, ठीक है, क्योंकि सूर्य नहीं आकाश को, यहाँ पे मिस्टेक हो गया, तो यहाँ पे आप जो है आकाश करेंगे, ये बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया बादल किसका प्रतीक है, तो बादल जो है ये आपका क्रांति का प्रतीक है, क्योंकि इसमें आह्वान उसी लिए किया जा रहा है। उसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे, बादल किसकी प्रेरणा देते हैं, तो आंसर आ जाएगा हमारा नव जीवन एवं नई कविता सृजन की प्रेरणा देते हैं। किस तरह की प्रेरणा देते हैं? नवजीवन कर, नवजीवन के लिए और नई कविता सृजन के लिए। तो आप नवजीवन भी लिखोगे तो भी आपका आंसर सही माना जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, बादल को अनंत के घन क्यों कहा गया है? तो बादल विस्तृत आकाश में दूर तक जाता और धरती का ताप मिटा देता है, इसीलिए हम इसको अनंत अनंत के घन कहा गया है। अब इसको बाद में तीसरा है, निराला की प्रमुख रचनाएं बताइए। तो आप इसमें रचनाओं के नाम जो कोई भी दो तीन लिख सकते हो। तो यहाँ पर है अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता और नए पत्ते। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अट नहीं रही कविता का वर्ण्य विषय क्या है? और एक चीज़ और बताऊं, कभी-कभी क्या पूछता है आपसे, एक बड़ा क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि कवि निराला के भाव पक्ष, कला पक्ष इस तरह से और उनकी दो रचनाएं और ये लिखिए, तो उनमें सभी के जितने भी चैप्टर हैं उनमें हर कवि की कुछ ना कुछ मैंने आपको कवि ये जो रचनाएं हैं बताई हैं, इन रचनाओं को जरूर याद करिएगा ताकि जब आप एग्जाम में लिखें आंसर तो आपको ये रचनाएं याद रहें और आपको याद भी आ जाए और अच्छे तरीके से आप लिख पाएँ। और देखिए, किसी को किसी के बारे में लिखने के लिए केवल उस पार्ट को आप समझ लेते हैं तो आप उसके बारे में कुछ सब कुछ सेम लिख सकते हैं। और ये जो आपका मन्नू भंडारी है, चाहे आपके निराला हैं सूर्यकांत त्रिपाठी, या फिर आपका कोई भी हो, तो सभी के आप जो लिखेंगे उसका बिल्कुल प्रारूप सेम होता है, बस एक दो जगह चेंजेस होते हैं, बस उसी को आपको पकड़ना है, उससे आसानी हो जाती है। अगला जो आपका क्वेश्चन है, अट नहीं रही कविता का वर्ण्य विषय क्या है? तो फागुन मास का प्राकृतिक सौंदर्य कविता का विषय है। क्या है विषय? तो फागुन मास जो है आपका प्राकृतिक सौंदर्य, फागुन मास का जो प्राकृतिक सौंदर्य है उसके विषय का वर्णन है इसमें, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट जो है आपका, जल से शीतल करने का आशय स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, गर्मी की ऋतु के बाद बादल आकर धरती को अपनी वर्षा से शीतल कर देते हैं। कवि बादल का आह्वान करता है कि वह पृथ्वीवासियों को कष्टों से मुक्त मुक्ति प्रदान कर सुख शांति दे, बादलों से यह आह्वान करता है। तो इस तरह से ये जो है चैप्टर के मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं आपको बताए हैं। और आगे जो हम नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे उसमें हमारा जो है नागार्जुन द्वारा रचित जो पार्ट है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो इस तरह से आपके सारे वीडियोस वन बाई वन आ रहे हैं, ज़्यादा लंबा समय नहीं लेंगे वीडियो में, ताकि आपको आसानी से आपका चैप्टर कवर भी हो जाए और समझ भी पाओ और समय भी कम लगे और तैयारी भी हर विषय के आप कर पाओ। आपके सारे सब्जेक्ट्स को डाले जा रहे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लेलिस्ट जो दी गई है उसको देखना मत भूलना, उसमें आपके मॉडल पेपर्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो इंग्लिश के डाले गए हैं वो भी हैं, हिंदी के जो डाले जा रहे हैं वो भी हैं, और मैथ्स, साइंस और एसएसटी के जब डाले जाएंगे तो वो भी आपको वहीं मिलेंगे। तो सब कुछ एक ही प्लेलिस्ट में डाला जा रहा है जिससे आपको कोई भी परेशानी ना हो। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को आपने शेयर कर दिया होगा, लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब तो आप पहले से करके बैठे हुए। Thank you very much once again.